हेलो एवरीवन, आज है 31 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Trident लिमिटेड के बारे में। देखिए, टेक्सटाइल इंडस्ट्री से जुड़ी हुई एक दमदार कंपनी है और 2020 से पहले अगर हम देखें तो ये एक पैनी स्टॉक हुआ करती थी। एक बहुत बड़ी रफ्तार आई, 68-70 रुपीस तक ये शेयर गया था, लेकिन उसके बाद अगर हम देखें तो लगातार यहाँ पर गिरावट बन रही है और गिरावट की वजह थी कि इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स अच्छे नहीं आ रहे थे। क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनके प्रॉफिट्स में गिरावट दर्ज की जा रही थी, लेकिन क्वार्टर थ्री के नतीजे आए हैं और अब एक इंक्रीज वाला ग्राफ हमें देखने को मिल चुका है। वीडियो में हम उसके बारे में बातचीत भी करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Trident का शेयर आज पाँच परसेंट की तेज़ी दिखा रहा है क्योंकि नतीजे शानदार थे और तेज़ी आई ज़रूर। इवन अगर हम देखें तो मॉर्निंग में ये छः साढ़े छः परसेंट की तेज़ी दिखा रहा था, बाद में अभी थोड़ा सा करेक्शन ज़रूर आया है। लेकिन अगर हम बात करें पिछले एक महीने की, तो पिछले एक महीने में Trident लिमिटेड के शेयर में तकरीबन ढाई परसेंट की गिरावट अभी भी है। देखो, लगातार ये टूट रहा था और आज तेज़ी बनी है और अच्छी तेज़ी बनी है। यहाँ पर अगर हम एक साल की बात करें तो पिछले एक साल में Trident लिमिटेड का जो शेयर है उसमें पैंतालीस परसेंट की गिरावट है। सिक्सटी टू रुपीज़ से लगातार टूटा है। देखो, बीच बीच में थोड़ा सा भी अगर बाउंस बैक किया तो ये लगातार टूट ही रहा था और एक साल का सबसे बड़ा जो लो था वो इसने अभी हाल फिलहाल में ही बना था इकतीस रुपए का। और अगर हम बात करें उससे पहले के तीन साल की अगर हम बात करें तब तो रिटर्न हमें अभी भी अच्छे देखने को मिल रहे हैं। चार सौ बत्तीस परसेंट का ग्रोथ है, क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि कोविड के वक्त ये पैनी स्टॉक था, बाद में सिक्सटी एट रुपीज़ तक गया, बड़ी तेज़ी बनी यहाँ पर और अभी उतनी ही बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है और लगातार ये टूट रहा है। और इनके नतीजे के बारे में अगर हम बात करें तो इनका जो नेट सेल्स रहा है वो एक हज़ार छः सौ चालीस करोड़ रहा है, जो कि सत्रह परसेंट डाउन है अगर हम ईयर ऑन ईयर बेस पे कंपेयर करेंगे तो। लेकिन अगर हम कंपेयर करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तब बहुत ही अच्छे हैं। यहाँ पर अगर आप देखो तो हाल फिलहाल में दिसंबर क्वार्टर में इनके जो नेट सेल्स हुए हैं वो एक हज़ार छः सौ चालीस करोड़ के आसपास के हुए हैं, जो पिछले साल के एक हज़ार नौ सौ अस्सी करोड़ से तो कम ही है, लेकिन पिछले क्वार्टर में इनका जो नेट सेल था वो एक हज़ार चार सौ पैंतीस करोड़ के आसपास था, तो उसके मुकाबले अच्छा इंक्रीज आप कह सकते हो। दूसरी बात, सबसे बड़ी चीज़ हुई है वो हुई है इनके प्रॉफिट्स में, क्योंकि देखो इनका प्रॉफिट पह, इससे पहले के क्वार्टर में सिर्फ सैंतीस करोड़ का ही था, इस बार एक सौ पैंतालीस करोड़ हो चुका है। तो प्रॉफिट में ये जो जंप आया है और ये कहीं ना कहीं एक अच्छा साइन है। देखो, मैंने पहले भी इससे पहले के बार अगर आप देखो ना तो इनके प्रॉफिट जो थे ना वो quarter on quarter decreasing mode में थे, लेकिन अब क्वार्टर ऑन क्वार्टर यहाँ पर इंक्रीज वाला मोड अगर देखने को मिल जाए तो बेहतर काफ़ी अच्छा होगा। यहाँ पर देखिए सैंतीस करोड़ का इनका प्रॉफिट था इससे पहले कोई क्वार्टर में, और उसके बाद एक सौ पैंतालीस करोड़। अभी नेक्स्ट क्वार्टर में अगर ये और बढ़ गया तो बहुत ही बेहतर हो सकता है। कंपनी के बारे में अगर हम देखें Trident की, तो मिड कैप शेयर है ये, 16,000 करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स अगर आप देखोगे तो 25 से 26 लाख के हैं। अभी बा-, अभी बाजार जस्ट ओपन ही हुआ है और काफ़ी अच्छे वॉल्यूम्स मैं कहूँगा कि देखने को मिले हैं। और कंपनी की भी अगर हम बात करें तो इनके मार्जिन में भी काफ़ी अच्छा इंक्रीज आया है। इनका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो 16-17 के आसपास का है, जो पिछले क्वार्टर में 10 से भी कम हुआ करता था। तो रेवेन्यू में 14% की तेज़ी आई यहाँ पर और प्रॉफिट में 285% का ग्रोथ देखने को मिला, जो कि बहुत अच्छे नतीजे हैं। और यही वजह है कि आज आपको तेज़ी भी देखने को मिल गई। प्रमोटर के पास भी बहुत अच्छी क्वांटिटी है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। लेकिन एक चीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जाके जा, अभी के अभी खरीदारी करो, क्योंकि देखो बाजार में ये होता ज़रूर है कि नतीजे अच्छे आते हैं, एकदम से शेयर में तेज़ी देखने को मिलती है, बाद में धीरे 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 करके एक प्रॉफिट बुकिंग भी आती है। यहाँ पर according to money control user 100% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, 100% लोग, ठीक है। इतना ही नहीं, अगर हम यहाँ पर नज़र करें कंपनी में तो इनके रेवेन्यू बहुत ही शानदार थे। आप देखो 2022 में सबसे हाईएस्ट रेवेन्यू रही 7,000 करोड़, जो पहले मुश्किल से 4,500 से 5,000 करोड़ के बीच में हुआ करते थे। और यही वजह है कि वो पेनी स्टॉक से बड़ी रफ्तार की तरफ भाग गया ये शेयर। अभी क्या हो रहा है, अभी भी इनका अगर हम एवरेज देखें तो 1500 से 1600 करोड़ के आसपास बनता है, जो कि 7000 करोड़ तो नहीं, लेकिन फिर भी 6000 करोड़ के आसपास हो सकता है इनका रेवेन्यू फाइनेंशियल ईयर 2023 में। जहां तक बात करें प्रॉफिट्स की, तो प्रॉफिट सबसे हाईएस्ट 833 करोड़ के थे फाइनेंशियल ईयर 2022 में, और तब शेयर आप देखो तो भैया 70 के आसपास ट्रेड भी कर रहा था। उसके बाद गिरना शुरू हुआ इनके, तब से अगर हम देखें तो थोड़े से कम ज़रूर हुए, हालांकि 2022 जितने प्रॉफिट आपको देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन आप एक डिसेंट प्रॉफिट की उम्मीद ज़रूर कर सकते हैं इनसे। यहाँ पर Trident में नज़र करें तो डिविडेंड की जहाँ तक बात है तो पिछले साल इसने आपको डिविडेंड भी पे किया था, और वो भी दो बार, सॉरी एक बार 36 पैसे का पे, पे किया था, 2021 में इसने दो बार पे किया था। अभी तक कोई अनाउंसमेंट नहीं हुई है डिविडेंड की, लेकिन जैसे ही आ, उसके बारे में भी कोई, कोई अपडेट आएगी डेफिनेटली हम आपको अपडेट कर देंगे। कंपनी को लेकर अगर आप देखो Trident, तो जाहिर सी बात है अभी जब हम बात कर रहे थे तो पाँच साढ़े पाँच परसेंट की तेज़ी थी, अभी ये तेज़ी धीरे धीरे कम होकर साढ़े चार पर आ रही है। जैसे कि मैंने पहले ही कहा, जैसे ही नतीजे की खबर आती है, जैसे ही आपको बाजार खुलता नजर आता है तो एक तेज़ी की तरफ भागता नजर आता है शेयर, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे प्रॉफिट बुकिंग आती ज़रूर है। मुझे हैरानी नहीं होगी कि अगर मार्केट क्लोज होते होते यहाँ पर जो परसेंटेज ऑफ ग्रोथ है वो शायद आपको 2% का देखने को मिल जाए आज के दिन में। कंपनी का पी देखें तो 19 का है, जो कि अच्छा है। सेक्टर पी 129 का है। 100% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। शेयर होल्डिंग को लेकर अगर हम देखें तो प्रमोटर के पास ही ज़्यादातर होल्डिंग देखने को मिल रही है। 72.94% की बहुत बड़ी होल्डिंग यहाँ पर प्रमोटर के पास है। म्यूचुअल फंड के पास 0.04% है, डोमेस्टिक के पास कुछ भी नहीं है, 2.36% है एफआईएस के पास।
रिटेल और अदर्स की मिलाकर अगर यहाँ पर बात करें तो 24.66% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर के पास 18.23% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। ओवरऑल मैं इतना ही कहूंगा Trident को लेकर कि कंपनी अच्छी ज़रूर है, लेकिन सस्ते कीमत पर खरीदना भी ज़रूरी है। यहाँ पर जब ये हाई प्राइस पे था, मैंने खुद मना किया था 50 के ऊपर कि भैया मत खरीदना इसको, क्योंकि ये आपको गिरावट दिखाएगा आने वाले दौर में। और Trident में बीच बीच में कई सारी दिक्कतें पैदा भी हुई थी, इनके प्लांट्स कुछ दिनों के लिए बंद भी रहे थे, क्योंकि गांव वालों ने भैया इनके कंपनी के खिलाफ प्रोटेस्ट भी किए थे, क्योंकि पानी का ज़्यादा इस्तेमाल वहाँ पर हो रहा था। बाद में चीज़ें सॉर्ट आउट होती नज़र भी आई थी। और अभी भी देखें तो अभी कोई उतनी बड़ी कोई दिक्कत और या उतनी बड़ी कोई दिक्कत की खबरें अभी तक देखने को मिल नहीं रही है। तो चीज़ें अच्छी चल रही है ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ, और उम्मीद करेंगे कि यहाँ से जो प्रोडक्शन होगा वो बढ़ेगा। और सरकार भी जो है वो आने वाले दौर में यहाँ पर प्रोडक्शन बढ़ाने पर जोर देगी, क्योंकि सरकार इंसेंटिव वगैरह प्रोवाइड कर रही है टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को, और Trident भी उस कैटेगरी में है जिसको सरकार के इस इंसेंटिव का फ़ायदा मिलने वाला है। तो Trident भी अपना प्रोडक्शन बढ़ाएगा और अपने सामान को इंडिया के बाहर भेजेगा। तो कहीं ना कहीं सरकार भी पुश करेगी इस सेक्टर को, और जिसका फ़ायदा आने वाले दौर में इस कंपनी को होगा ज़रूर। और यही कहूँगा आपसे कि Trident लिमिटेड खरीदारी करी है, बने रहिए। लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, मुझे लगता है कि नतीजे के बाद थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। भले ही बेहतरीन रिजल्ट्स आए हैं, लेकिन फिर भी अगर आपको एक कंफर्टेबल प्राइस चाहिए बाइंग के लिए तो मेरे हिसाब से वो होगा तीस रुपये के आसपास। वहां पर जाता है तो आप खरीदारी करके चल सकते हो Trident लिमिटेड में। उसके अलावा टेक्सटाइल सेक्टर से जुड़ी हुई एक और कंपनी है जिसका नाम है आलोक इंडस्ट्रीज, और भयंकर गिरावट ये दिखा रहा है और तेरह रुपए से भी नीचे जा चुका है। नतीजे भी कुछ खास अच्छे नहीं आए हैं। इनका जो मालिकाना हक है वो मुकेश अंबानी के पास है, रिलायंस इंडस्ट्रीज के पास है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आलोक इंडस्ट्रीज के ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊं तो कमेंट में आलोक इंडस्ट्रीज जरूर लिखेगा। जितनी ज़्यादा कमेंट आएगा उतना जल्दी वीडियो आएगा। वीडियो को यहीं एंड करता हूँ। पसंद आए हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Trident लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.